हेलो एवरीवन, एमपीपीएससी ने बहुत ही जल्दी जो है कल रात को प्रोविजनल आंसर की डाल दी, जिसमें ये देखा गया कि जो पहला पेपर था उसके उत्तर तो मेरे हिसाब से लगभग लगभग सही थे, लेकिन जो सेकंड पेपर सी सेट का उसके मैक्सिमम आंसर जो है ना वह गलत थे। ऐसा लग रहा था कि बस ए बी सी डी लिख दिया गया तुक्का टाइप का, जिसे बहुत ही जल्द एमपीपीएससी ने हटा दिया। तो अब आगे क्या होगा और साथ में कट ऑफ क्या जाने की संभावना है, आप यहाँ पे विज्ञप्ति भी देख सकते हैं। यथाशीघ्र जो है नई उत्तर कुंजी जारी की जाएगी। अब बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। तो देखिए, कट ऑफ जो है कई चीज़ों पर डिपेंड करता है कि नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, साथ में कितने लोगों ने एग्ज़ाम में अपीयर हुआ है और पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल वगैरह क्या था, और इसके साथ में इस परीक्षा के पहले और इसके बाद में कौन से एग्ज़ाम होने वाले थे। तो अगर हम पिछले वर्षों से कंपेयर करें तो सबसे पहले ध्यान रखिए पिछले बार 317 पोस्ट के लिए जो है ना कट ऑफ जारी किया गया था। इस बार जो है पोस्टों की संख्या लगभग डबल है, 456 पोस्टें अभी कर दी गई हैं। साथ में 20 गुना लोगों का जो है एग्ज़ाम क्लियर किया जाएगा और 20 गुना के अलावा पोस्टों की संख्या आप इसको ऐसे समझिए कि 113% लोगों का कट ऑफ क्लियर किया जाता है। मतलब अगर ये मान के चलिए कि लगभग 10 से ग्यारह हज़ार लोगों का इस बार प्रीलिम्स निकलने वाला है। तो एक तो पोस्टों की संख्या बहुत ज़्यादा है, दूसरा ये ध्यान रखिएगा कि कितने लोग अपीयर हुए हैं। अगर ये देखें टोटल फॉर्म का तो लगभग दो दशमलव छः लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया और हमेशा देखा गया है कि सत्तर परसेंट लोग ही फर्स्ट और सेकंड पेपर, मतलब कि जो लोग पेपर अटेम्प्ट करते हैं सत्तर परसेंट के आसपास होते हैं। तो अगर इसका सत्तर परसेंट निकाला जाए तो लगभग दो लाख लोग ही जो है ना पेपर इस बार दिए हुए हैं, तो कंपटीशन भी कम हो गया। तीसरी बात ये ध्यान रखिएगा कि जो अदर एग्ज़ाम अदर एग्ज़ाम जैसे कि अभी फॉरेस्ट के एग्ज़ाम होने वाला है, उसके पहले वर्ग दो और पटवारी के एग्ज़ाम हुए, तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्हें एमपीपीएससी की तैयारी करने के लिए प्रॉपर टाइम ही नहीं मिला, तो इस कारण भी कट ऑफ कम जाने की संभावना। कितना कम जाएगा, देखिए पिछले बार कट ऑफ अगर देखा जाए यूआर में तो 77 क्वेश्चन, मतलब 87 परसेंट में सेवन, अगर ओबीसी का कट ऑफ 27 परसेंट जाता है तो जनरल का जो कट ऑफ था वह 154 था और एससी का कट ऑफ 143, एसटी का 132, ओबीसी का 148 और आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग है उनका 148 कट ऑफ है। वहीं पे अगर ओबीसी को जो है 14 परसेंट रिजर्वेशन पहले की तरह ही मिला, तो फिर जो प्रोविजनल लिस्ट दूसरी जारी की गई थी उसके हिसाब से यूआर का जो कट ऑफ था 146 रहेगा और पिछड़ा वर्ग जो है इसका कट ऑफ 142 के आसपास ये चीज़ें होने वाली हैं। तो आप ये समझ जाइए कुल मिला के कि जो वर्तमान का कट ऑफ है वो डेफिनेटली गिरेगा। पिछले बार 77 था पेपर, ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा पिछले बार कंपेयर में टफ था, ठीक है, जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया उन्होंने समझा होगा 50 क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल थे, लेकिन 50 क्वेश्चन पिछली बार कंपेयर में काफ़ी टफ पूछे गए थे। तो ये ध्यान रखिए आपकी जो कट ऑफ है मेरे हिसाब से जनरल का 72 के आसपास जाएगा। देखिए मैं कोई बागेश्वर धाम महाराज तो हूँ नहीं कि एकदम एग्जैक्ट बता पाऊँ, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि 72 के आसपास प्लस माइनस टू हो सकता है। और इसी तरह हर कैटेगरी में आप चार चार या पाँच पाँच नंबर कम, चार चार या पाँच पाँच क्वेश्चन डेफिनेटली कम कर सकते हैं। मतलब कि अगर आप रिजर्व कैटेगरी के हैं तो पैंसठ से अगर ज़्यादा है तो आपके चांसेस हो सकते हैं। पैंसठ प्लस क्वेश्चन आपने अगर सही किया है, specially S T S C category में। ओबीसी और जनरल वाले अगर सत्तर से ज़्यादा हैं तो आप मेंस की तैयारी के हिसाब से सोच सकते हैं। ठीक है, ये एनालिसिस कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत ही जल्द हो सकता है शाम तक में आपकी प्रोविजनल आंसर की भी आ जाएगी, फिर एक बार और आप मिलान कर सकते हैं और तैयारी में लग जाइए। Okay, thank you, bye.